Bhaskar bhardwaj आप सभी का हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ कि आप बिल्कुल ठीक होंगे। आप सब जिस दिन का वेट कर रहे थे, जिस एग्ज़ाम का वेट कर रहे थे, हज़ारों मैसेज, सौ से ज़्यादा मेल, बहुत सारी चीज़ें मेरे सोशल मीडिया पे, सबका एक ही सवाल कि army dental corps कब आएगा, इस साल आएगा कि नहीं आएगा। ये भी कुछ लोगों का सवाल था कि इस साल आने वाला है भी या नहीं आने वाला है। तो फाइनली डेट आ चुका है, नोटिफिकेशन आ चुकी है army dental corps 2023 की। तो आप सब ये पूरा वीडियो आराम से देखिए, आपको पता चलेगा कि हाँ एग्जैक्टली क्या और क्या-क्या चीज़ चाहिए और कैसे सिलेक्शन होता है, सब कुछ बात करेंगे। थोड़ी वीडियो लंबी हो जाएगी, लेकिन आपको मैं कोशिश करूँगा हर वो चीज़ बताने की, हर वो पहलू, सब कुछ, क्योंकि मेरे एक सीनियर भी ऑलरेडी हैं इसमें, तो मैंने उनसे भी बात की, और भी जो लोग सिलेक्टेड हैं पहले से जिनका सिलेक्शन हो रखा है, मैंने उनसे बात किया, सब कुछ जानने की कोशिश की कैसे होता है, क्या है। तो ठीक है, स्टार्ट करते हैं। इसका जो स्टार्ट होगा वो होगा आपका एटीन्थ ऑफ नवंबर से, ठीक है, सत्रह या अठारह नवंबर से आप फॉर्म फिलअप कर पाएंगे और लास्ट डेट है सत्रह सितंबर, सितंबर तक, मतलब एक महीने का डेट आपको मिला है फॉर्म फिलअप करने के लिए। इन्होंने एक मिनिमम मार्क्स रखा है बीडीएस में जो है पचपन परसेंट, मतलब फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स आपके आने चाहिए। अब इसमें सिर्फ वही लोग अपेयर हो पाएंगे जिन्होंने नीट एमडीएस 2023 का एग्ज़ाम दिया है, मतलब अभी अभी जो नीट खत्म हुआ है, नीट एमडीएस का एग्ज़ाम, अगर वो एग्ज़ाम आपने दिया है तभी आप इसमें अपेयर हो पाएंगे। अब इसमें अपेयर होने का मतलब ये नहीं होता है कि आपके मार्क्स 600 हैं तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा, it's not like that. ये क्या करते हैं कि शॉर्टलिस्ट करते हैं कैंडिडेट को। आपने जैसे ही, अ, फॉर्म फिलअप किया, वो आपसे पूछेंगे कि आपका स्कोर कार्ड होना ज़रूरी है। अगर अभी तक आपने स्कोर कार्ड डाउनलोड नहीं किया, बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने एडमिशन नहीं लिया तो स्कोर कार्ड डाउनलोड नहीं किया होगा, तो स्कोर कार्ड अपना डाउनलोड कर लो फटाफट, ठीक है, डाउनलोड हो जाएगा आपके एनबीई के वेबसाइट पे आप जाओगे, वापस अपना लॉगिन करोगे और डाउनलोड कर लोगे स्कोर कार्ड। तो अपना स्कोर कार्ड डाउनलोड कर लो। नीट में आपके कितने मार्क्स हैं उस पर आपका सिलेक्शन नहीं होगा, उस पर सिर्फ और सिर्फ वो शॉर्ट लिस्ट करेंगे आपको इंटरव्यू के लिए। अगर आप शॉर्ट लिस्ट हो गए इंटरव्यू के लिए तो आपको इंटरव्यू के लिए वो बुलाएंगे। तो इसमें जो मैक्सिमम एज है वो 45 आई थिंक है, 45 ईयर से आपका कम एज होना चाहिए, आपका इंटर्नशिप कंप्लीट हो जाना चाहिए, आपने नीट का एग्ज़ाम दिया होगा 2022 नहीं 2023, मतलब करंट नीट का आपने एग्ज़ाम दिया हो, ठीक है, उसका एडमिट कार्ड भी इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं कि अगर ये सब कुछ आपने किया है, आपने नीट का एग्ज़ाम भी दिया है, आप क्वालिफाई भी किए हैं, आपका तीन सौ, साढ़े तीन सौ मार्क्स है, या जो भी मार्क्स है, 600 मार्क्स है, जितने भी नंबर आपके हैं वो मार्क्स आप लेके आए हो, प्लस आपके 55% मार्क्स हैं overall first year, second year, third year और फाइनल ईयर बीडीएस में। अदर देन that आपके पास आपका जो एज है वो एग्जिट नहीं कर रहा है फोर्टी फाइव ईयर से, तो आपको वो इंटरव्यू के लिए बुलाएँगे अगर आप शॉर्टलिस्ट होते हैं तो। और अगर उन्होंने आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया तो total number of seat twenty eight है, अट्ठाईस सीट है इस बार, अट्ठाईस सीट है total number of seat is twenty eight for male and female both. अलग अलग इस बार नहीं है कि हाँ मेल के लिए बीस सीट है, फीमेल के लिए आठ सीट है या चार सीट है, ऐसा कुछ नहीं है। टोटल ट्वेंटी एट सीट है। सारी सीट में से कोई भी ट्वेंटी एट के ट्वेंटी एट मेल हो सकते हैं, ट्वेंटी एट के ट्वेंटी एट फीमेल हो सकते हैं। All depend upon the interview कि आपको जो इंटरव्यू लिया लिया जा रहा है उसमें आपका परफॉर्मेंस क्या है। अब इसके इंटरव्यू में क्या पूछते हैं, तो याद रखिएगा जब भी आप आर्मी dental कॉर्प्स के इंटरव्यू के लिए जाते हैं तो उससे पहले आपका मेडिकल होता है। Medical is a most important. उनके टर्म में क्या होता है कि उन्होंने गर्ल्स की कुछ हाइट रख रखी है, उतनी हाइट होनी ही चाहिए। बॉयज़ की हाइट है उसमें कि इतनी सेंटीमीटर हाइट मिनिमम होना चाहिए। आपका वेट तक वो लेते हैं कि आपका वेट कितना है, एवरीथिंग। आपका फिजिकल फिट होना बहुत ज़रूरी है। अब ये जो फिजिकल एग्ज़ाम लेते हैं उसमें और जो आर्मी में लोग जाते हैं उसमें क्या डिफरेंस होता है। जो आर्मी में लोग जाते हैं फिजिकली, मतलब एनडीए के थ्रू या और भी डिफरेंट डिफरेंट वेज से जो आर्मी में जाते हैं, वहाँ पर जो मेडिकल फिटनेस होता है वो हंड्रेड परसेंट होना चाहिए, हंड्रेड परसेंट मेडिकली फिट होता है। यहाँ पर क्या होता है, कुछ चीज़ों को नेग्लेक्ट किया जाता है। कुछ चीज़ों का मतलब ये नहीं है कि वो किसी को भी ले लेंगे, तब भी आपका ninety six, ninety five to ninety six percent physically fit होना चाहिए। मतलब इसमें ये होता है, इसमें कुछ हाइट को लेकर के कंप्रोमाइज़ करते हैं, थोड़ा सा आपको मिल जाएगा हाइट का रिबेट, थोड़ा सा आपको वेट का रिबेट मिल जाएगा। अगर आप चश्मा लगाते हैं तो आई साइट पे भी इनका रहता है रिबेट कि हाँ इतना तक है तो हम ले लेंगे। तो इन सब चीज़ों पे आपको रिबेट मिलता है। बट फिर भी आपका फिजिकल फिट होना, फिटनेस होना बहुत ज़रूरी है अगर आप आर्मी में जा रहे हो तो। तो वो सारी चीज़ें आपको एक लिस्ट आ जाएगी कि हाँ ये सारी चीज़ें मुझे रिक्वायरमेंट है और वो आपको फुलफिल करना ही पड़ेगा। अदर देन that जब आप इंटरव्यू में जाते हो तो उनका मेनली फोकस होता है डेंटिस्ट्री के साथ साथ अलग अलग चीज़ों को भी लेकर के कि आपका देश के प्रति क्या नॉलेज है, आपका देश के प्रति कितना जागरूक हैं आप। वो आपसे कुछ जनरल एप्टीट्यूड क्वेश्चंस भी पूछेंगे, उसमें वो कुछ भी पूछ सकते हैं, जीके पूछ सकते हैं आपसे, हो सकता है कि इंडियन आर्मी के बारे में पूछ लें। और मैं यही कहूँगा आपसे, अगर आपका सिलेक्शन होता है इंटरव्यू तक के लिए आपको बुलाया जाता है, आप शॉर्टलिस्ट होते हैं, तो इंडियन आर्मी के बारे में कुछ चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। बहुत कुछ तो नहीं मैं कहूँगा पता होना चाहिए, बट कुछ चीज़ें पता होनी चाहिए कि उनका आर्मी डे कब होता है, या फिर उनके न्यू चेंजेस क्या-क्या हैं, क्या-क्या अच्छाइयाँ हुई हैं, कब कौन सा वॉर हुआ है, मतलब एवरीथिंग you know कि हाँ कुछ चीज़ें आपको पता होनी ही चाहिए आर्मी के बारे में, प्लस अपने कंट्री के बारे में। दूसरा रिक्वेस्ट ये करूँगा, जब भी आप इंटरव्यू देने झूठ बिल्कुल ना बोलें, क्योंकि मैंने कुछ सीनियर से बात किया, उन्होंने कहा कि वहाँ पे झूठ बोलने का कोई मतलब नहीं है। यहाँ तक कि आपने हॉबी में कुछ लिख दिया है, सपोज आपका हॉबी है प्ले गिटार, आपने लिख दिया ऐसा, तो उनके पास सब कुछ है, उनका मन करेगा वो कह देंगे बेटा एक गाना सुनाओ, ये लो गिटार, आराम से बजाओ और गाना सुनाओ। वो कुछ भी बोल सकते हैं, तो जो आप कर रहे हो बिल्कुल सच लिखो, उनको सच सुनना है। वहाँ पर झूठ कुछ मत बोलो, दिखावे की ज़िंदगी बिल्कुल मत जीना कि आप मैं ये भी कर लेता हूँ, मैं वो भी कर लेता हूँ, मैं वो भी कर लेता हूँ। वो कुछ भी बोल देंगे करने को फिर, तो डोंट do that. जो सच्चाई है वो उनको दिखाओ, they are more than happy for that. Plus आप एक चीज़ का और ध्यान रखिएगा army dental corps में जाने के लिए कि आप मेंटली प्रिपेयर रहिए, क्योंकि आपको कोई दिल्ली, बॉम्बे, चेन्नई ऐसी जगह पर जॉब नहीं मिलने वाला है। Army dental corps में जाएंगे तो स्टार्टिंग में फील्ड ड्यूटी पे ही डालेंगे आपको, ऐसी जगह डाल देंगे जहाँ पर ना आपको एसी मिलने वाला होगा, ठीक है, ना अच्छा कोई रेस्टोरेंट मिलने वाला होगा, बिल्कुल एक अलग ही इंटीरियर जगह पे आपको डाल देंगे। तो इन सब चीज़ के लिए अगर आप प्रिपेयर हैं तभी जाइए, होशो हवास में रह करके। ऐसा नहीं कि बस आप ऐसे ही उठे और चल दिए कि हाँ ठीक है मुझे अच्छा लगता है, don't do that. तो होप आपको चीज़ें समझ में आई होंगी कि कैसे करना है, क्या करना है। और अगर आपको और भी कोई क्वेश्चन हो तो मैं Instagram का लिंक डाल रहा हूँ, आप प्लीज़ उस पर मुझे फॉलो कीजिए, मैसेज कीजिए, आपको रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। Thank you.